शर्म करो poonam pandey. इन्होंने तो अपनी पीआर टीम को बढ़ावा देने के लिए और अपने आप को लोगों के सामने लाने के लिए ऐसा पब्लिसिटी स्टंट किया है कि अब इन्हें खूब सारी गालियां मिल रही है। कल पूरे दिन जहां लोगों ने इनके फ़ोटो के नीचे RIP, R I P RIP, shame on, ये वो, मतलब शेम ऑन किसने लिखा मैं बताती हूँ। ये एक वेबसाइट है जिस पर ये वहाँ पर ज्वाइन है। वेबसाइट का नाम मैं यहाँ नहीं बता सकती, अडल्ट वेबसाइट है। तो वहाँ पर जो लोग इनको सब्सक्राइब करते हैं उन लोगों ने इस तरीके की चीज़ें लिखी। बहुत सारे लोगों को पहले से ही लग रहा था कि ये पब्लिसिटी स्टंट है, लेकिन वहीं सेलिब्रिटी, मीडिया, यूट्यूबर सभी कोई इनके बेचारे परेशान थे इनके लिए कि अरे यार चली गई। मतलब वो poonam pandey जिसको जब जीवित है लोग सब गालियाँ देते थे कि ये है वो है, ऐसा बोलते थे, वो poonam pandey भी जब उनकी खबर आई कि भाई चली गई दुनिया से, उनके लिए भी लोग सांत्वना दे रहे थे, लोग दुखी हो रहे थे, लोग परेशान हो रहे थे। और साथ में मैं एक बात बताती हूँ कि इनकी मौत की खबर के बाद में शायद ही कोई ऐसा इंसान होगा जिसने पूरे दिन इनके बारे में सर्च ना किया हो, इनकी वीडियोस ना देखी हो, इनके बारे में ना सोचा हो। और बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने कैंसर की वजह से अपनों को खोया है, उनकी वो यादें ताज़ा हुई है सिर्फ एक इस न्यूज़ की वजह से। आइए बताते हैं पूरा मामला क्या है। दरअसल जो poonam pandey हैं, इन ये थोड़ी राखी सावंत है, थोड़ी राखी सावंत इसलिए हैं क्योंकि ये पब्लिसिटी स्टंट करने में राखी सावंत से भी कुछ पीछे नहीं है। तो इसी तरीके का कुछ इन्होंने मामला किया, लेकिन लोगों को ये लग रहा था कि ये सीरियस है। दो तीन दिन से पहले वो हंसती कूदती हुई नज़र आ रही थी, लेकिन अचानक से कल सुबह को उनकी पीआर टीम के द्वारा उनके ऑफिशियल चैनल पर एक पोस्ट डाला गया जिसमें उनकी मृत्यु की घोषणा कर दी गई कि भाई पूनम जो है वो अब हमारे बीच में नहीं रही है, उनको कैंसर हो गया है, कैंसर की वजह से वो चली गई, सर्वाइकल कैंसर उन्हें था जिसकी वजह से वो चली गई, अब फैमिली उनकी अकेला रहना चाहती है, इस तरीके की पोस्ट डाली थी। उसके बाद में लोगों ने तांता लग गया लोगों का उनके लिए दुखी होने के लिए। भाई बड़े-बड़े यूट्यूबर्स, उनके साथ में काम करने वाले सभी ने उनके लिए बहुत दुख मनाया और ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा चली भी। मीडिया में ये खबर आनी शुरू हो गई, मीडिया वालों ने इधर उधर भागदौड़ किया, लेकिन बेचारों को कुछ नहीं मिला तो उन्हें लगा कि भाई सच है खबर, तो उन्होंने भी ये खबर चलानी शुरू कर दी कि पूनम नहीं रही, पूनम नहीं रही। लेकिन रात होते होते लोगों को शक होने लगा कि भाई अगर कोई सेलिब्रिटी इस तरीके से मरी है, वो नहीं है इस दुनिया में, तो आखिर क्यों अब तक डेड बॉडी नहीं सामने आ रही है, क्यों अब तक उनके कोई फैमिली मेम्बर सामने नहीं आ रहे हैं, क्या उनका अंतिम संस्कार हो चुका है और इतनी बड़ी बीमारी से अगर वो मरी है तो उनका इलाज कहाँ चल रहा था, ये भी चीज़ें सामने आई है। साथ में काम होते होते खबरें आने लगी, लोगों को ये डाउट होने लगा कि क्या सच में वो है या नहीं है, क्योंकि डाउट इसलिए हुआ, देखिए पहले तो जो उन्होंने उनकी जो पीआर टीम है उन्होंने जो पोस्ट डाला था उन्होंने सिर्फ पूनम नाम लिखा था, तो लोगों को लगा कि पूनम का पूरा नाम क्यों नहीं है।
दूसरा, उनकी सिस्टर का जिसका नाम लिया जा रहा था कि सिस्टर ने ये न्यूज़ पीआर टीम को दी है, सिस्टर का जब लोग फ़ोन मिला रहे थे तो फ़ोन भी उनका नहीं मिल रहा था। सिस्टर का, उनकी मदर का, सबका ही फ़ोन स्विच ऑफ था। टीम से किसी से बात नहीं हो पा रही थी। पोस्ट के अंदर लिखा होता कि कानपुर में उनके घर में उनकी मृत्यु हुई है, लेकिन एक रात पहले ही उनको मुंबई में उनके घर के पास में देखा गया। उनके किसी भी दोस्त को इस बात का नहीं पता था कि उनको कैंसर है। कोई भी इस चीज़ से अवगत नहीं था कि उनका इलाज कहाँ चल रहा था कि अगर उनको कैंसर है तो। और दो दिन पहले से तक वो हंसी खुशी से घूम रही थी, बिल्कुल स्वस्थ दिखाई दे रही थी, तो अचानक से कैंसर की वजह से मृत्यु कैसे हो गई, ये चीज़ें सब क्वेश्चन मार्क आ रहे थे। फिर ये भी चीज़ें आ रही थी कि चलो अगर वो चली गई है इस दुनिया से तो आखिर कहाँ है उनकी डेड बॉडी, आखिर को क्यों किसी को उनको दिखाया नहीं गया, आखिरकार जो अगर उनके अंतिम संस्कार किया गया है तो कहाँ पर किया गया है, ये चीज़ें भी सामने आ रही थी कि भाई ऐसा क्यों है। फिर कुछ लोगों ने फैलाना शुरू कर दिया कि वो तो ओवरडोज से मरी है, ड्रग्स के ओवरडोज से वो मर गई है, अब फैमिली वाले इसके ऊपर कवर कर रहे हैं इस चीज़ को। ये चीज़ें आनी शुरू हो गई, लोगों ने इस पर भी वीडियोस बनानी शुरू कर दी कि भाई ऐसा है, डाउट है कि वो ज़िंदा है, ये है वो है। बट सुबह होते होते एक वीडियो आती है जिसमें poonam pandey खुद ये बोलती हुई नज़र आ रही है कि भाई मैं तो ज़िंदा हूँ, मैं तो अवेयरनेस फैलाना चाह रही थी क्योंकि चार तारीख को कैंसर दिवस है। तो भैया मैडम, आपने उस अवेयरनेस फैलाने की वजह से कितने लोगों को माइंड डिस्टर्ब किया है आपको पता है। और समझ में नहीं आता कि ये लोग इतना घटिया स्टंट कैसे कर देते हैं। जहां कल तक इनके लिए लोगों को इतनी सिंपैथी थी, वहीं अभी गालियां पड़ रही है भैया। मतलब ऐसी भी क्या पब्लिसिटी स्टंट जो आप इतनी गालियां खाएं। अब अगर आप मर भी जाए ना तो सच में लोग विश्वास नहीं करेंगे। इसे ही कहते हैं कि भाई अपने ही पैरों पे कुल्हाड़ी मारना, ये लोग करते हैं, लेकिन इन मैडम ने तो जाके कुल्हाड़ी पे ही पैर मार दिया। इतनी घटिया हरकत है। और इसके बाद में लोगों को अलग-अलग लोग कमेंट कर रहे हैं। अभी मैं यहाँ पे कमेंट चिपकाऊंगी जिन्हें देख के आपको हंसी आ जाएगी, इंक्लूडिंग संभावना सेठ ने एक वीडियो बनाई है और उसमें काफ़ी ज़्यादा गुस्सा इनके ऊपर दिखाया है कि बहुत ही घटिया हरकतें थी, मैं कल पूरे दिन इसकी वजह से टेंस रही, हालांकि मुझे मीडिया वालों ने कहा कि शायद ये पब्लिसिटी स्टंट है, पर मुझे यकीन नहीं आया कि कोई लड़की ऐसे कैसे करेगी, तो वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रही। तहलका पैंक ने भी इस तरीके की वीडियो बनाई है, इंक्लूडिंग munawar faruqui जो कल तक बहुत ज़्यादा दुखी थे इन्हें लेके, उनके साथ ये लॉकअप में भी थी, उन्होंने भी इस चीज़ को बहुत ज़्यादा गलत बताया है। अभी सभी सेलिब्रिटी लगभग सभी को इन पे बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहे हैं। और एक यूट्यूबर है जिनका नाम है लक्ष्य चौधरी, आप सभी जानते होंगे। लक्ष्य चौधरी ने तो कल ही ये बोल दिया था भाई वो जीवित है, वो मरी नहीं है, तो लक्ष्य चौधरी को गालियाँ पड़ने शुरू हो गई। भाई लोग जो भी ये बोल रहे थे ना कि नहीं वो मरी नहीं है, वो जिंदा है, उनको लोग गालियाँ दे रहे थे कि आपके अंदर इंसानियत नहीं है, आप ये हैं वो है। और जो लोग वहाँ पर यानी कि poonam pandey के मृत्यु वाली पोस्ट के नीचे जाके कह रहे थे कि ओनली फैन वाला जो वेबसाइट है उसको हम हट जाएं वहाँ से, मेंबरशिप कैंसिल कर दे, ये वो लोग उनको भी गालियाँ दे रहे थे कि देखो कोई तो इंसान मर गया और इन लोगों को मजाक सूझ रहा है। अब अब लोग उनको, अब पूनम को ही गालियाँ मिलने लगी। तो इसे कहते हैं कि भाई अगर आप गलत करोगे तो गलत भरोगे। इस तरीके की हरकतें बहुत ही ज़्यादा चीप थी। हालांकि हमारे ब्लॉगर्स जो हैं वो दिन रात ऐसी हरकतें करते रहते कि भाई ये बीमार हो गया, वो बीमार हो गया, ये हो गया, वो हो गया, बट ये हरकतें ज़रा इन चीज़ों को ना ही करें, क्योंकि ये हरकतें हमेशा से ही बोलते हैं भाई मेंटली डिस्टर्ब करती है किसी की मौत की खबर, किसी की इस तरीके की बीमारी की खबर। और सच बताऊं ये उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ा ट्रमा हो जाता है जिनके फैमिली मेम्बर उसी बीमारी से गुजरे हों। इसके साथ एक और बात बता देती हूँ मैं कि भाई मैंने इसके लिए जो सर्वाइकल कैंसर होता है इसके लिए एक वीडियो बनाई है अपने दूसरे चैनल पर, जो मैंने शेयर कर दी है अपनी कम्युनिटी पर, आप जिसको जाकर देख सकते हैं। और सर्वाइकल कैंसर की वजह से हर साल सिर्फ इंडिया में कई हज़ार औरतें मरती है। ये काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक होता है, लेकिन अगर आप इसको पहले से ही पकड़ लें तो इसको क्योर भी किया जा सकता है, यानी कि इससे बचा जा सकता है। इसमें इंजेक्शन लगते हैं जिससे आप बच सकते हैं। और सिर्फ शर्मिंदगी के कारण कि भाई हमें शर्मिंदगी हो रही है, इस तरीके का कैंसर हमें हो गया, इस जगह पे कैंसर हो गया, कई महिला इससे जूझती रहती है और अंत में अपनी जान गंवा बैठती है। तो ऐसा ना करें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप डॉक्टर को दिखाइए, आप इस तरीके से अवेयरनेस फैलाइए, ना कि इतने गंदे तरीके से। इसकी वीडियो आप पूरी देख सकते हैं मेरे इस चैनल पर कि आखिर क्या है कैंसर, किस तरीके से फैलता है और क्या होता है, सब कुछ उसमें मिल जाएगा। तो यहाँ पर करते हैं हम वीडियो को एंड, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.